स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने ही Channel Adhyaapak G में। और आज Adhyaapak G के वीडियो में क्या कुछ होने वाला है खास, तो ये जानने के लिए देखना आपको पूरा वीडियो और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट डाउन करना है अपनी कॉपी पर, जिससे आने वाला आपका जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उससे जो है आपको रिवीजन करने में उससे पहले आसानी हो सके। तो इसलिए आपका टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं वीडियो के पहले पॉइंट की ओर और, और बात करते हैं सबसे पहले कि हाल ही में चाइना के सामान को आयात न करने की घोषणा करने वाली साइकिल कंपनी हीरो के सीएमडी कौन है। यानी कि आजकल आपने देखा काफी सुर्खियों में चल रहा था कि लगभग 900 करोड़ रुपए की डील जो है आपकी हीरो कंपनी, जो आपकी साइकिल कंपनी भारत की, उसने चाइना के साथ जो भी उसका आपके पार्ट्स आते थे, कुछ आपका सामान जो चाइना से इंपोर्ट होता था भारत के लिए हीरो साइकिल्स के लिए, उस डील को कैंसिल कर दिया है। तो आपको ये तो आपको पता है कि आपका हीरो जो है उस कंपनी ने किया, बट पूछा जा सकता है कि आपका हीरो के जो सीएमडी है, यानी कि सीएमडी कौन है यहाँ पे इनके चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर, तो आपके पंकज मुंजाल जी जो हैं हीरो साइकिल कंपनी के सीएमडी हैं पंकज मुंजाल जी, ये आपको याद रखना है। बात करें इससे जुड़े हुए छोटे से फैक्ट के बारे में, तो हीरो भारत देश की सबसे बड़ी साइकिल निर्माता कंपनी, यानी कि सबसे बड़ी कंपनी भारत में अगर साइकिल की कोई है तो वो है आपकी हीरो साइकिल्स, तो ये भी आपको याद रखना है। बाकी इसके सीएमडी मैंने आपको बताया पंकज मुंजाल जी हैं। देन आपका चलते हैं आगे और बात करते हैं कि 15 अगस्त को भारत की पहली स्वदेशी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का नाम क्या रखा गया है। यानी कि 15 अगस्त को जो है आपका प्रस्तावित हुआ है कि 15 अगस्त को जो है भारत की स्वनिर्मित आपकी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन जो है लॉन्च करने जा रहा है भारत। और क्या इसका नाम होगा, तो bbv152 इसका नाम होगा, जिसे आप कई जगह covaxin देख के जो है जान पा रहे होंगे। तो इससे जुड़ा फैक्ट मैं आपको बताऊं कि आईसीएमआर और भारत बायोटेक की साझेदारी से इस वैक्सीन को बनाया गया है। यानी कि किस किस के द्वारा आपकी डेवलप की गई है, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आईसीएमआर प्लस आपका भारत बायोटेक की साझेदारी से इस वैक्सीन को डेवलप किया गया है। उसके बाद इसका एक और नाम है जिसे covaxin भी कहा जाता है, यानी कि आपने ज़्यादातर इसको covaxin से अभी तक जाना होगा, बट आपको अगर एग्जाम में थोड़ा सा कंफ्यूज करके ऑप्शन दे देता है तो bbv152 भी इसका नाम है, ये भी आपको याद रखना है, जो 15 अगस्त को भारत लॉन्च करने जा रहा है, प्रस्तावित तिथि इसकी 15 अगस्त है। उसके बाद आपका चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के पास और बात करते हैं कि किस राज्य मंत्री द्वारा चाइना के राष्ट्रपति को ramayan भेजने का फैसला लिया गया है। यानी कि आपका जो चाइना कंट्री है उससे आप आजकल देख रहे हैं कि कितनी ज़्यादा डिस्प्यूट हो रखा है, कितना ज़्यादा टेंशन क्रिएट हो रखा है, हमारे कई सैनिक इनकी वजह से शहीद हो गए। तो आपका जो है कि satpal maharaj जो uttrakhand के एक राज्य पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री हैं, satpal maharaj इनका नाम है, तो इनके द्वारा अब एक आप घोषणा की गई है कि चाइना को जो है एक ramayan भेजेंगे। और क्या इसका कारण क्या है, तो ramayan भेजने का औचित्य राष्ट्रपति जिनपिंग को विस्तारवाद के कारण रावण का जो हश्र हुआ था उससे वाकिफ कराना। यानी कि जिस प्रकार आपने देखा था ramayan में कि रावण जिस पथ पर चल रहा था तो एट लास्ट उसका जो हश्र हुआ वो बहुत ही बुरा हुआ, अंत उसका बहुत बुरा हुआ। जबकि सबसे विद्वान ही वो था, ब्राह्मण था, इतना घनघोर तपस्वी था आपका शिवजी भगवान का, पर उसकी जो विस्तारवाद की नीति थी, यानी कि उसने इंसानियत से हटकर जो है अपना स्वार्थ सिद्धि देखी और उसी को चलते जो है अब satpal maharaj जो आपके uttrakhand के राज्य के पर्यटन एवं रा-, संस्कृति मंत्री हैं, इनके द्वारा जिनपिंग को भी रावण के रूप में देखने के लिए जो है, यानी कि जिनपिंग को अकल ठिकाने लगाने के लिए उनको एक ramayan भेजी जाएगी ताकि वो समझ सके कि रावण का क्या हश्र हुआ था। तो इसी के चलते जो है satpal maharaj जो आपके uttrakhand के राज्य के पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री है, उनके द्वारा चाइना को एक ramayan सौंपी जाने वाली है जल्द ही। उसके बाद आपका चलते हैं आगे, बात करते हैं कि स्वदेशी मोबाइल एप्लीकेशन बनाने हेतु मोदी जी द्वारा किस पहल की शुरुआत की गई है। यानी कि जैसे आपने आजकल देखा कि चाइना के टेंशन के बाद जो आपका क्रिएट हुए, उसके बाद जो आपका डिजिटल तरह से आपका एक डिजिटल स्ट्राइक की गई भारत की तरफ से, जिसमें आपके 55 प्लस यानी कि 59 के समथिंग जो ऐप्स चाइना के जितने चलते थे आजकल हमारे फ़ोन्स पर भारत में जो भी यूज़ किए जाते थे, उन पर फुली बैंड लगा दिया गया है, जिससे आपकी चाइना की जो है डिजिटल इकोनॉमी को बहुत ग्रोथ जो हो रही थी उसकी बिल्कुल आप डाउन आने वाली है। और इसी के चलते अब क्या है कि उन ऐप्स के जो आपके सब्स्टिट्यूट बनेंगे वो बनेंगे हमारे भारत के स्वदेशी ऐप्स। तो इन्हीं को जो है इनोवेट करने के लिए, इनको आपका बढ़ावा देने के लिए, इनके इनोवेशन के लिए जो है आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन चैलेंज आपका मोदी जी द्वारा इनॉग्रेट किया गया है, ताकि आपका कोई भी जो इससे रिसर्चर जुड़े हैं, कोई ऐप अगर वो डेवलप कर पाते हैं तो उसको जो है प्रमोट किया जाएगा, उनको इस्तेमाल किया जाएगा, ताकि हमारी जो निर्भरता है वो स्वदेशी ऐप पर ज़्यादा हो सके बजाय और कंट्रीज़ के ऐप्स पर। तो ये आपका आत्मनिर्भर भारत ऐप इनोवेशन चैलेंज आपका इसकी जो शुरुआत है वो कर दी गई है मोदी जी द्वारा, जहाँ पे आपका जो है स्वदेशी ऐप, ऐप्स को क्या है डेवलप करने की कोशिश की जाएगी। उसके बाद बात करें कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप जूम को टक्कर देने के लिए रिलायंस ने कौन सा ऐप निकाला है, यानी कि जूम जो आपका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप था, बट भारत सरकार द्वारा जो बताया गया है कि जो आपका प्राइवेसी के लिए जो है एक खतरा ये बनता जा रहा था, यानी कि इसमें डाटा लीक की काफ़ी शिकायतें आ रही थी, तो इसी के चलते अब हमारी स्वदेशी कंपनी जो है रिलायंस, उसने आपका जियो मीट एक आपका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप है, इसको डेवलप कर दिया है और इसका नाम क्या है, जियो मीट है, जो आपका मुकेश अंबानी जी की कंपनी आपका रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जिसको आर आई एल कहता था, इसके द्वारा ये विकसित की गई है। तो इसका नाम आपको रखना है जियो मीट, ये आपका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप है जो भारत की स्वदेशी ऐप है, रिलायंस द्वारा विकसित की गई है। उसके बाद आपका चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के पास और बात करते हैं कि डब्ल्यू एच ओ के इमरजेंसी हेल्थ प्रोग्राम के प्रमुख कौन है।
यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है आपके डब्ल्यू एच ओ, इसके इमरजेंसी हेल्थ प्रोग्राम के जो है प्रमुख कौन है, ये भी आपको याद होना चाहिए। तो डॉक्टर माइकल रेयान इसके जो हैं इमरजेंसी हेल्थ प्रोग्राम के आपके प्रमुख हैं, चीफ है। बात करें डब्ल्यू एच ओ से जुड़े हुए कुछ फैक्ट के बारे में, तो डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी आपकी 7 अप्रैल 1948 को, और इसलिए जो है वर्ल्ड हेल्थ डे इसी के आपके एस्टेब्लिशमेंट डे पे मनाया जाता है 7 अप्रैल को, ये भी आपको याद रखना है। दूसरी बात करते हैं कि इसके प्रमुख कौन है, यानी कि इसके जो हेड है वो है टेड्रोस अधानो गेब्रेयसस। तीसरा पॉइंट है कि इसका हेडक्वार्टर का है आपका स्विट्जरलैंड के जेनेवा में, तो ये सब आपको याद रखना है। उसके बाद चलते हैं आगे पॉइंट के पास कि कोरोना महामारी के बीच करदाताओं को राहत देते हुए आयकर विभाग ने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की तारीख कब तक बढ़ा दी है। यानी कि आपका देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन की जो है स्ट्राइक हो चुकी है बहुत ही भयानक और सब कुछ बंद पड़ा है, जगह जगह आपके काम रुके पड़े हैं, तो इसी के चलते जो है आपका कि कोरोना महामारी के बीच जो है करदाताओं को एक राहत देते हुए इनकम टैक्स आपका फाइल करने की जो आपके सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा तारीख है, आयकर विभाग द्वारा जो तारीख है वो बढ़ाकर कर दी गई है अब 30 नवंबर, यानी कि 30 नवंबर तक जो है आप अपना इनकम टैक्स जो है फाइल कर सकते हैं। उसके बाद बात करें कि नए कानून के बाद चीन ने hong_kong में किसे सुरक्षा अधिकारी को नियुक्त किया है, यानी कि अभी आपने देखा कि hong_kong प्रांत जो है आपका उस पर चाइना अपना अधिकार जमाता है और वहां पे एक, उसने एक कानून लाकर जो है hong_kong का अपना एडमिनिस्ट्रेशन अपने फुल कंट्रोल में कर लिया है। और जो अपना उन्होंने वहां पे चाइना ने अपना सुरक्षा अधिकारी नियुक्त किया गया है उस hong_kong प्रांत में, तो उनका नाम क्या है, देंगे यान शियोंग इनका नाम है, ये भी आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। उसके बाद आपका बात करते हैं कि hong_kong के जाने माने लोकतंत्र समर्थक कार्यकर्ता जिन्होंने चीन का विरोध करते हुए hong_kong छोड़ दिया अभी हाल ही में। यानी कि अभी आपने देखा कि hong_kong मैंने जैसे आपको बताया कि वहां पे चाइना द्वारा एक विशेष कानून लाया गया है कि अगर आप इतना सा भी आप लगा लीजिए, अगर hong_kong के लिए कोई आपका प्रदर्शन भी कर रहा है उसको इंडिपेंडेंट टेरिटरी घोषित करने के लिए, यानी कि अगर वो वहाँ पे hong_kong को इंडिपेंडेंट करने की भी बात बोल देते हैं तो इस नारे के साथ जो है उस पर देशद्रोह का मुकदमा आपका चलेगा। तो ये इतना तगड़े तगड़े वहाँ पे कानून ला दिए गए हैं। और इसी के विरोध में जो है hong_kong के एक आपके बहुत ही फेमस आपके लोकतंत्र समर्थक थे, एक कार्यकर्ता थे, तो उनका नाम था Nathan Law, जिन्होंने इसको देखते हुए विरोध करते हुए जो है hong_kong को छोड़कर एक गोपनीय स्थान पर चल गए और अभी तक उनकी जो है खोज नहीं हो पाई है। तो Nathan Law इनका नाम है, जिन्होंने चाइना का विरोध करते हुए hong_kong को है आकस्मिक एकदम से छोड़ दिया। उसके बाद बात करें कि हाल ही में सुर्खियों में आई नेपाल में चाइना की राजदूत का नाम क्या है, यानी कि अभी आपने देखा कि बहुत ही आपका आजकल चल रहा है कि hou_yanki, hou_yanki इनका नाम है, जो चाइना की एम्बेसडर हैं आपकी नेपाल में।
और जो भी आज की स्थिति बनी है, नेपाल की जो गलतफहमियां भारत के प्रति जागी हैं, उसमें बहुत बड़ा रोल समझा जा रहा है hou yanki का, जो एक फीमेल हैं, आपकी एम्बेसडर हैं चाइना की, जो नेपाल में अपॉइंटेड है और काफ़ी प्रगाढ़ संबंध इनके माने जाते हैं आपके एट प्रेजेंट में जो आपके पीएम है नेपाल के केपी शर्मा ओली जी से। और इन्होंने जो है आपका जो एक तरह से भड़काने का काम कहा जा सकता है भारत के खिलाफ, तो काफ़ी इनका रोल बताया जा रहा है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि नेपाल में जो चाइना के एम्बेसडर का नाम क्या है, तो hou yanki इनका नाम है। ये सब आपको याद रखना है फिर इससे जुड़े पॉइंट्स। और एट लास्ट में आपको यही कहना चाहूँगा कि अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। चैनल का नाम है Adhyaapak G, इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ऐसे ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए आगे भी लाता रहूंगा। तो फिलहाल के लिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए हमारे चैनल Adhyaapak G के साथ और अपनी तैयारियों में डटे रहिए। जय हिंद और धन्यवाद।